साउथ कोरिया के एक छोटे से शहर डेजू से 5 लड़के एक साथ गायब हो गए। 26 मार्च 1991 को पूरे मुल्क में पब्लिक हॉलीडे था और इलेक्शन की तैयारी चल रही थी। 9 से 13 साल की उम्र के 6 लड़कों ने छुट्टी के दिन करीब की पहाड़ियों में मौजूद तालाब पर मेंढक ढूंढने का प्लान बनाया। ये वो वक्त था जब इंटरनेट और सोशल मीडिया का वजूद नहीं था और छुट्टियां एंजॉय करने के लिए बच्चे बाहर खेल कूद किया करते थे। सुबह 9 बजे 6 लड़के अपने घरों से करीब 2 मील दूर पहाड़ियों की तरफ चल पड़े। 6 में से एक लड़का जिसने सुबह नाश्ता नहीं किया था, भूख की वजह से कुछ ही देर बाद घर लौट आया। सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे और इसी तरह शाम हो गई। बच्चों के वालिदैन की परेशानी उस वक्त शुरू हुई जब एक बच्चे के टीचर ने इसके बाप को फ़ोन पर बताया कि इनका बेटा दोपहर 1 बजे क्लास में नहीं आया। चियोल वोन के वालिद वू जंग ने जब पूछताछ की तो पता चला कि सिर्फ इसका बेटा ही लापता नहीं बल्कि मज़ीद 4 लड़के और लापता हैं। पांचों बच्चों के वालिदैन ने मिलकर बच्चों की तलाश शुरू कर दी। पूरी रात तलाश जारी रही लेकिन बच्चों का नामो निशान न मिला। अगले रोज़ वालिदैन ने पुलिस को खबर दी लेकिन पुलिस की तरफ से कोई ख़ास रिस्पॉन्स नहीं मिला। पूरे मुल्क में इलेक्शन की तैयारी चल रही थी। साउथ कोरिया में 30 साल बाद होने वाले इन इलेक्शन के लिए हर कोई बेताब था। यही वजह थी कि पुलिस भी इलेक्शन के अलावा किसी और चीज़ पर कोई ख़ास तवज्जो नहीं दे रही थी। वालिदैन की परेशानी में इस वक्त इजाफ़ा हुआ जब 2 दिन बाद एक अनजान फ़ोन कॉल आई। कॉल पर मौजूद आदमी ने बताया कि लड़के इसके पास हैं और वो तकलीफ़ में हैं और 2 लड़के शदीद बीमार हैं। कॉल करने वाले ने पैसों का मुतालबा किया और वक्त और जगह बता दी। अगले रोज़ वालिदैन ने पैसे जमा किए और बताई हुई जगह पर पहुंच गए, इस उम्मीद पर कि आज वो अपने बच्चों से मिलेंगे। लेकिन अफसोस की बात यह कि वहाँ कोई भी ना आया। इस वाक़या के बाद वालिदैन की तरफ से मायूसी और शदीद गुस्सा देखने में आया। बच्चों के लापता होने के बाद आखिरकार ये वाक़या मीडिया की नज़रों में आ गया और यूँ ये वाक़या पूरे मुल्क में मशहूर हो गया। मुख्तलिफ चैनल्स पर इंटरव्यू देते हुए वालिदैन ने पुलिस की नाकिस कार्रवाइयों पर शदीद तनकीद की। मीडिया की वजह से ये वाक़या हुकूमती सतह पर पहुंच गया और मुल्क के सदर की तरफ से पुलिस को इन्वेस्टिगेशन तेज़ करने का हुक्म दिया गया। मुल्क भर से कुल मिलाकर 3 लाख ऑफिसर्स इस इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बने और आम लोगों ने भी इस तलाश में अपनी तरफ से पूरी मदद की। पूरे मुल्क से लोगों की तरफ से पुलिस को 500 के करीब इतलाआत मिली, लेकिन कोई एक भी फ़ायदा मंद न हुई। इसके अलावा लोगों की तरफ से घटिया मजाक भी किए गए। कई फ़ोन कॉल्स मौसूल हुई जिनमें बच्चों के रोने की आवाज़ें सुनाई देती तो कभी पैसों की डिमांड की जाती। एक दिन पांचों बच्चों के फादर्स ने एक गैर मामूली काम करने की ठानी। पांचों ने अपना काम छोड़ा और एक वैन ख़रीदी। इस वैन पर बच्चों की तलाश गुमशुदा वाले पोस्टर लगाए और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जाने लगे। भीड़ वाली जगहों पर रुक कर लोगों को बच्चों के पोस्टर देते और मदद की अपील करते। इस तरह वक्त गुजरता गया। जमा पूंजी कम होती गई, वालिदैन की परेशानी मज़ीद बढ़ती गई। परेशानी कम करने के लिए पांचों में से किसी ने शराब का सहारा लिया और किसी ने नींद की गोलियों का।
इतना सब कुछ करने के बाद कोई सुराग न मिल सका। दूसरी तरफ एक क्रिमिनल साइकोलॉजिस्ट ने दावा किया कि तमाम लड़के जोंग सिक गुम होने वाले एक लड़के किम जोंग के घर के तहखाने में कैद हैं। इंकशाफ ने मीडिया में तहलका मचा दिया। पुलिस की तरफ से घर की मुकम्मल तलाशी ली गई, तहखाने को तहस नहस कर दिया गया, लेकिन कोई सुराग न मिल सका। इसके बाद उस क्रिमिनल साइकोलॉजिस्ट को इस केस से हटा दिया गया और मीडिया को ऐसी बेबुनियाद खबरें शाया करने से रोका गया। इधर वालिदैन मुसलसल तलाश जारी किए हुए थे। वालिदैन ने गौर किया कि तमाम मीडिया इंटरव्यूज़ और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के दौरान एक आदमी हमेशा मौजूद रहता है। इस आदमी से बात करने पर पता चला कि वो सीक्रेट इंटेलिजेंस का मेंबर है। इसने इंकशाफ किया कि बच्चों के लापता होने में मिलिट्री का हाथ है। जिन पहाड़ियों से बच्चे लापता हुए इसके करीब ही एक मिलिट्री बेस था जहां शूटिंग प्रैक्टिस की जाती थी। इस इंकशाफ पर वालिदैन का यकीन पुख्ता तब हुआ जब एक आदमी ने बताया कि जिस दिन बच्चे लापता हुए उस दिन उसने उन पहाड़ियों की तरफ से गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी। हैरानी की बात यह थी कि अभी तक पुलिस ने मिलिट्री को इस केस से दूर रखा और ना ही बेस के करीब तलाश की गई। वालिदैन की तरफ से जोर देने के बावजूद मिलिट्री बेस की तरफ कोई सर्च ऑपरेशन नहीं किया गया। दूसरी तरफ पांचों वालिदों ने वापस कारोबार की तरफ लौटने का फ़ैसला किया और इस तरह the frog boys की तलाश रोक दी गई। आहिस्ता आहिस्ता ये वाक़या वक्त के साथ भुला दिया गया और दोबारा इस वाक़ये का जिक्र ना मीडिया पर हुआ और ना ही पुलिस की तरफ से कोई सुराग मिला। बच्चों के घर वाले भी अपनी अपनी ज़िंदगियों में लौट गए, लेकिन कुछ भी पहले जैसा नहीं था। 26 सितंबर 2002 बच्चों के लापता होने के 11 साल 6 महीने बाद वालिदैन को दर्दनाक खबर पहुंचाई गई। दो लोकल आदमियों को इंसानी हड्डियां मिली उसी इलाके से जहां बच्चे लापता हुए। खुदाई करने पर कंफर्म हुआ कि यहाँ वही 5 बच्चे अपने सामान के साथ दफन हैं। हैरानी की बात यह है कि इस जगह आलमोस्ट 100 के करीब सर्च ऑपरेशन किए गए, लेकिन कोई सुराग ना मिला और 11 साल बाद इन बच्चों की हड्डियां वहीं दफन मिली। बच्चों के साथ बंदूक की गोलियां और शेल भी मिले। 11 साल बाद सिर्फ हड्डियां ही बची थी और फटे हुए बोसीदा कपड़े थे। इसी वजह से बच्चों की मौत की वजह बताना नामुमकिन हो गया था। बच्चों की बाकियात को एक साथ जलाकर राख करीब के तालाब में बहा दी गई। वालिदैन की तरफ से पुलिस की कारकर्दगी पर शदीद गुस्सा नज़र आया। आज तक बच्चों के लापता होने और वापस उसी जगह पर मिलने की हकीकत मालूम नहीं हो सकी, लेकिन बाहर कोई ना कोई है जो जानता है उन बच्चों के साथ क्या हुआ।